सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रूफ देख लीजिए और उसके बाद मैं स्क्रीन पर भी वह प्रूफ दिखला दे रहा हूँ। यह ICSE and ISC के लिए भी एज it is है, उसका नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा प्रूफ के साथ डिटेल कि CISCE ने इंग्लिश पेपर वन और इंग्लिश पेपर टू के करेक्शन को लेकर स्टूडेंट किस तरह से क्वेश्चंस के आंसर लिखेंगे तो फुल marks hundred out of hundred उसको मिलेंगे। इवन प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट में भी प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट में है तो वहां पर ट्वेंटी marks किस तरह से मिलेंगे और पूरे हंड्रेड marks के पेपर वन और हंड्रेड marks के paper two compulsory ICSE and ISC के लिए स्टूडेंट को आखिर क्या करने होंगे। आप स्क्रीन पर यहाँ जरा प्रूफ को देख लीजिए। इसका सोर्स है C I S E dot O R G और CISCE ने यह सर्कुलर जारी करके देश भर के अपने सभी स्कूलों को बहुत पहले जुलाई और अगस्त में जब उसने स्पेसिमेन सैंपल पेपर या जो कह लीजिए कि उसने ऑफिशियली जारी किया हुआ था डॉक्यूमेंट और जिसके आधार पर बोर्ड एग्जामिनेशन 2024 ICSE and ISC के इंग्लिश पेपर के होने हैं, दोनों में स्टूडेंट को किस तरह से आंसर लिखने हैं साफ साफ बताया गया है कि लैंग्वेज पेपर में आपके अटमोस्ट करेक्शन होंगे। वहां पर इंग्लिश पेपर वन की मैं बात कर रहा हूं, ICSE and ISC दोनों के लिए कि जो ग्रामर का सेक्शन होगा जहां पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे तो सही क्वेश्चन के लिए कहा गया टीचरों को फुल marks दे दीजिए, जहां स्टूडेंट ने गलती की है वहां पर उसके marks काट लीजिए। दूसरी बात बोली गई है कि जहां पर राइटिंग सेक्शन है वहां पर 75% से 90% तक के marks दिए जा सकते हैं यदि स्टूडेंट ने गलती की है ग्रामेटिकल मिस्टेक्स तो। ग्रामेटिकल मिस्टेक्स के आधार पर आप राइटिंग को रद्दोबदल या उसको पूरी तरह से कैंसिल टीचर नहीं कर सकते हैं। मोटे तौर पर यह माना गया है कि अगर कंटिन्यूटी है राइटिंग में तो फ्लो के कारण उसे 50% marks मिल जाएंगे। फिर ग्रामेटिकल करेक्शन और जितने भी सेंटेंस के अरेंजमेंट है और उसके एक्सप्रेशन है तो यहाँ पर 25 एंड 25% marks मिलेंगे। यदि स्टूडेंट ने ग्रामेटिकली मिस्टेक्स किए हैं तो वहाँ पर आप 10% से लेकर मैक्सिमम 20% तक जाइएगा। जनरली टीचर को कहा गया है कि आप 15% पर ही रुक जाएंगे। इस तरह से marks को आप ग्रामर सेक्शन में नहीं काटेंगे। वहाँ पर जो अनसीन पैसेज वाले सेक्शन होते हैं और प्रेसी राइटिंग होती है तो उस कंडीशन में टीचर को साफ साफ बोला गया है कि यदि स्टूडेंट कंसर्न आंसर लिख देते हैं पैसेज से तो एग्जैक्ट marks दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है वहां पर। और प्रेसी राइटिंग में स्लाइट मिस्टेक्स होते हैं, बॉक्स बनाने हैं या फुल स्टॉप देने हैं या फिर उसका जो फॉर्मेट फॉर्मेशन करना है, फॉर्मेट बना लेने हैं। अगर स्टूडेंट इस तरह के काम नहीं करता तो इग्नोर कीजिए। हाँ, बच्चे को marks यहाँ पर देने हैं।
अब तीसरी और इम्पॉर्टेंट बात बताई गई है कि जब आप ओवरऑल स्टूडेंट को marks देने के बाद टोटलिंग करते हो तो देखें कि स्टूडेंट ने ग्रामर में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है तो नो डाउट उसकी राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पर यह बात साफ साफ बोली गई है। इसी बीच ओसवाल पब्लिकेशन के 61 सैंपल पेपर का जो इंग्लिश का सेक्शन है, जिसमें कि आपको मिल जाते हैं 10 सॉल्व और 10 अनसॉल्व सैंपल पेपर और सभी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर है। इस समय अमेजॉन पर ग्रेट डिस्काउंट में मिला है। ग्रेट डिस्काउंट करने का मतलब है कि जो इसका मार्केट प्राइस है उससे यह बुक करीब करीब 50% डिस्काउंट पर इस समय मिल रही है, जिसका लिंक उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से चाहे तो आप परचेज कर सकते हैं। अब यहाँ पर बताई जा रही है कि टीचर को एक बार कॉपी चेक करने के बाद उसकी कॉपी को रिव्यू करना होगा टीचर को ही, सुपरवाइजर तो उसको रिव्यू करेंगे कि एक स्टूडेंट है ग्रामर सेक्शन में 20 आउट ऑफ 20 marks ले आता है तो राइटिंग सेक्शन में ऑटोमेटिकली उसके एग्जैक्ट marks आने चाहिए, रेशियो और प्रोपोर्शन है। चूंकि यह CISCE का एक रिसर्च करता है और CISCE ने अपने रिसर्च के बेसिस पर कहा है। लैंग्वेज पेपर यानी कि इंग्लिश पेपर 2 में स्पष्ट रूप से बोला गया है कि ऑब्जेक्टिव टाइप में स्टूडेंट अगर मिस्टेक्स करते हैं तो गड़बड़ी है, वहां पर marks काट लिए जाएंगे। रेफरेंस टू कंटेक्स्ट है, अगर स्टूडेंट ने सही आंसर की जगह थोड़े से आंसर गड़बड़ किए हैं लेकिन वो आंसर लिख दिया तो marks दे दीजिए, किसी तरह का प्रॉब्लम क्रिएट वहां पर नहीं करने हैं। थर्ड पॉइंट बताई गई है कि यदि स्टूडेंट ने कहीं पर ब्लंडर किया हुआ है तो देखने हैं कि स्टूडेंट की भयंकर भूल कहाँ है, वहां पर आप marks काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर स्टूडेंट ने प्ले से, जो कि आपके पास मर्चेंट ऑफ वेनिस है या टेम्पेस्ट है या ट्रेजर ट्रो है, फिर वहां पर तो उस कंडीशन में स्टूडेंट को देखने होंगे कि आखिर उसका एक्सप्रेशन क्या है, फ्लो क्या है, कॉन्टिन्यूटी क्या है। फ्लो कंटिन्यूटी दोनों एक ही चीज मोटे तौर पर मान लिया गया है अभी। और स्टूडेंट ने सही सही अपनी बातों को वर्ड लिमिट में कहा है। यहाँ पर इंग्लिश पेपर के लिए वर्ड लिमिट को कंपलसरी बताया गया है कि अगर उसने वर्ड लिमिट के आधार पर आंसर को दिया तो ऑल द बेस्ट है, उसको marks आप फुल दीजिए, किसी तरह के marks की कंजूसी नहीं करनी है। तो ये बातें थी marks को लेकर, marking scheme को लेकर, और इसका जो सोर्स है C I S E dot O R G, आपने प्रूफ देखा तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना याद है।